दोस्तों, आपको मालूम होगा कि अभी कुछ एक दो महिलाएं हैं जो घमूड़ी के जो अंदर की भड़ास है वो उन महिलाओं के मार्फत बाहर निकल रही है। तो आपको मालूम होगा या आपको ये कमाल पकड़ना है कि आखिर ये जो एक दो महिलाएं हैं ये घमूड़ी के अंदर की भड़ास बाहर क्यों निकाल रही है। और ये महिलाएं दिल्ली, यूपी, बिहार की है और उन्हें क्या पता कि घमूड़ी के अंदर क्या भड़ास है और क्या घमूड़ी कहना चाहती है, और घमूड़ी सामने रिएक्शन नहीं दे रही है। तो बिल्कुल इस वीडियो के अंदर आपको पूरा पूरा कारण बताऊं कि आखिर घमूड़ी क्यों रिएक्शन नहीं दे रही है। आप बने रहिए tagu Rajasthani पर, और आपकी मर्जी हो तो साइड में एक लाल बटन लिखा हुआ है सब्सक्राइबर, उस सब्सक्राइब पर सब्सक्राइब कर देना और ऊपर एक घंटे का बटन है वो ऑल नोटिफिकेशन कर देना ताकि आपके पास फटाफट मेरा वीडियो आ जाएगा। आपको पसंद हो तो मेरा वीडियो देखिए, पसंद नहीं हो तो वीडियो मत देखिए, लेकिन गलत कमेंट मत करिए। चलो दोस्तों, स्वागत है आपका tagu Rajasthani यूट्यूब चैनल पर। अब आज मैं बताता हूं कि ये एक घमूड़ी अभी अभी आपको पता है कि इसने वैसे तो भड़ास खूब निकाली है, दो साल कोई कमी नहीं रखी है, अपने पति को बदनाम करने के लिए खूब भड़ासे निकाली है। और तब तक उसका पति यानी मैं, मैं सामने बिल्कुल कोई रिएक्शन नहीं दिया और मैंने कोई कमेंट नहीं किया। और अभी मैं रिएक्शन देने के मूड में था और सामने आया और जो इसने मेरे ऊपर आरोप मंडे, जो झूठे आरोप लगाए थे, उन आरोपों का जवाब देने के लिए मैं आया। और मैंने बिल्कुल स्पष्ट फर्स्ट दिन नहीं कहा था कि मैंने बहुत सहन किया है, ऐसा कोई पति नहीं है कि पत्नी एक दिन भी पति को ब्लैकमेल करे और सोशल मीडिया पर बदनाम करे और वो पति उसको हाथ पैर बिना अलग किए छोड़ दे, ऐसा कोई पति नहीं है। क्यों भाई, पत्नी की क्या इज्जत होती है, पति की इज्जत नहीं होती है? मैं उन महिलाओं को पूछना चाहती हूँ कि ऐसी कितनी महिलाएं जो अपने पति को बदनाम करती है। कोई महिला नहीं हमारे बाड़मेर में, इधर राजस्थान मैंने तो नहीं सुनी है ऐसी कि इस घमूड़ी जैसी महिला है जो अपने पति को बदनाम करती है। आज तक मेरे सामने कोई महिला ऐसी नहीं आई है, हमने तो नहीं देखी है जी। यदि आपने देखी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताना कि इस जैसी, इस महिला जैसी और भी महिला है जो ऐसे पति को बदनाम करती है। हमने तो नहीं देखी। और हाँ, एक बात है, बाड़मेर में हजारों महिलाएं यूट्यूब पर काम करती है, लेकिन इस जैसी महिला मैंने नहीं देखी है और इस जैसी वेशभूषा भी मैंने नहीं देखी। सारी महिलाएं अपनी वेशभूषा में वीडियो बनाती है, कोई नहीं ऑब्जेक्शन करता है, लेकिन इसके जो कपड़े थे वो सही नहीं थे। तब मैंने इसको समझाया, ये नहीं समझी, तो मैंने वाया सोशल मीडिया के मार्फत समझाने का प्रयास किया, तो बात को घुमा फिरा के और कुछ नया ड्रामा बना दिया और आखिर में मतलब पति को ही बदनाम करना है। और पति को बदनाम किसने शुरू किया? पहले पत्नी को बदनाम हुई या पति हुआ बदनाम? सबको पता है, लेकिन लोग नहीं बोल रहे हैं। अब ये जो रिएक्शन वाले हैं, कुछ एक दो महिलाएं जो इसकी ये अंदर की घमूड़ी बनी हुई है, तो भाई दोस्तों आप कमेंट करके बताना कि जो ये महिलाएं यूपी, बिहार, मेवात, दिल्ली की है और ये घमूड़ी बन के उसके अंदर की आत्मा की जो भड़ास है वो बाहर निकाल रही है, तो इसे मैं क्या नाम दूं? लवली पत्नी दूं या फिर पीड़िता दूं? इनका नाम क्या रखूं? आगे मैं फिर इनके ऊपर रिएक्शन बनाऊंगा तो मैं इनके ऊपर ऐसा कुछ नाम रखूं, क्योंकि ये घमूड़ी है तो मैं इनको मेरे हिसाब से लवली पत्नी नाम दे दूं। बाकी आप बता सकते हो। लेकिन ये भड़ास दूसरी महिलाओं से क्यों निकाल रही है, इसका भी कारण बता देता हूं। आज मैं आपको बिल्कुल स्पष्ट कारण बताता हूं कि हुआ क्या। आपको पता है ये घमूड़ी चुप रहने वाली नहीं थी, लेकिन मैंने एक एक्शन लिया था और आपको भी पहले मेरे पीछे वाले वीडियो में मैंने बताया था कि अब इस बात पर मैं एक्शन लूंगा। क्या बात थी, आप पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आएगी। हुआ क्या था कि इस घमूड़ी ने कुछ दिन पूर्व एक वीडियो ब्लैक टी शर्ट के अंदर डाला था जो रेलवे पटड़ी के ऊपर थी और बच्चों के बारे में कुछ अनशंट गलत बोली थी। आपने देखा होगा। उस वीडियो पर मैंने बिल्कुल एक्शन लिया और इसके खिलाफ एक विभागीय कार्रवाई और पुलिस कार्रवाई खुल गई। उस कार्रवाइयों के अंदर ये फंस गई थी और इससे पाबंद कर दिया गया था कि भाई आप छह महीने तक कोई भी ऐसे वीडियो नहीं बनाओगी। इसके खिलाफ कार्रवाई अभी भी चल रही है, जिस वजह से ये अपनी भड़ास नहीं निकाल रही है, इसके मुंह पर ताला लग गया। अब इसने नया गेम खेला है कि उन महिलाओं को, जो एक तो महिलाएं हैं दिल्ली की, बिहार की, मेवात की, उन महिलाओं को डॉलर पैसे देके और अपनी जो भड़ास होती है वो वॉइस रिकॉर्ड करके या लिखित में व्हाट्सएप पर उन महिलाओं को भेजती है और फिर वो महिलाएं अपने वीडियो के मार्फत सोशल मीडिया पर प्रचार प्रसार करती है, एडवर्टाइज करती है। बाकी उन महिलाओं को कुछ पता नहीं है, वो दिल्ली बिहार बैठी मेरे को जानती नहीं, न मैं उनको जानता, मेरा उनसे कोई लिंक नहीं, क्यों लेना देना है और वो मेरे खिलाफ क्यों बोले। तो ये है दोस्तों रियलिटी। अब ये घुमा फिरा के कैसे गेम खेल रही है आपको समझ में आ गया होगा कि इसका मुंह का मैंने ताला लगा रखा है बाकायदा मेरे पास सबूत भी है और इसको भी पता है। मैंने कई बार पूछा था कि इस तारीख को आप कहाँ गई थी, बताओ पब्लिक को, लेकिन ये बात किसी को नहीं बताई आज तक। यदि यदि सच्चाई बोलती है ना, कहती है मैं मेरी हकीकत रियलिटी सारी यहाँ सोशल मीडिया पर बताती हूँ, तो भाई ये बात बताई नहीं आपने, आपके मुंह पर ताला कैसे लगा? तो दोस्तों ये है रियलिटी। अब इसने खूब भड़ास निकाली दो साल तक। मैंने छोटा सा एक एक्शन लिया था जिस वजह से इसके मुंह पर ताला लग गया। अब छह महीने तक ये कोई भड़ास नहीं निकाल सकती है। हाँ, ये पैसे देके और जो मेरी फर्जी लवली पत्नियां हैं उनके मार्फत सोशल मीडिया पर तग्गू को बदनाम करने के लिए प्रचार कर रही है, एडवर्टाइज कर रही है, लेकिन मैं उन फर्जी जो लवली पत्नियां हैं उनका जवाब नहीं दूंगा। यदि ये कुछ बोलेगी मेरे सामने और मेरे खिलाफ कुछ एक्शन लेगी तो मैं जरूर कार्रवाई करूंगा। और बाकी रही बात, मेरी पत्नी है, मुझे दिखा कि ये कहीं गलत कदम कर रही है, गलत कदम उठा रही है, कोई गलत कर रही है, तो उसके खिलाफ मैं इसको समझाने का प्रयास करूंगा। नहीं समझेगी सोशल मीडिया के मार्फत समझाऊंगा, क्योंकि इस, इसने प्लेटफॉर्म खोल रखा है, दुकान खोल रखी है, तो चारों तरफ से मैं प्यार से समझाऊंगा। प्यार से नहीं समझेगी तो लोगों से कहवाऊंगा, लोगों से नहीं समझेगी सोशल मीडिया के मार्फत समझाऊंगा। लेकिन कोई गलत हरकत दिखी मुझे तो बिल्कुल पति होने के नाते मैं इसको समझाने का प्रयास करूंगा। ठीक है दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा कि हकीकत क्या था। और बाकी रही बात, अभी आज एक उड़ती उड़ती खबर आई है कि एक छोटी सी कार्रवाई हुई है कोमेडियन के खिलाफ। कोमेडियन के खिलाफ जो एक गवाह को भड़काने का प्रयास किया था और जो एक सोशल मीडिया पर जो इस घमूड़ी का भाई है उसने गवाहों को भड़काने का और सोशल मीडिया पर एक डर का माहौल पैदा किया था, तो उस माहौल पर विराम चिन्ह लग गया है और कोमेडियन के खिलाफ एक छोटी सी कार्रवाई प्रारंभ की गई है। और जिन गवाहों को इसने धमकाया था उस गवाहों के संबंधित कार्रवाई हुई है, पुलिस ने कार्रवाई की है, जो अभी आज इस वीडियो में नहीं बताऊंगा। मेरे पास पूरी जानकारी आ जाए, मैं सुबह आपको व्लॉग के अंदर बताऊंगा कि पुलिस ने क्या कार्रवाई की, कोमेडियन के खिलाफ गिरफ्तारी हुई कि नहीं हुई, सारी बात मैं कल सुबह आपको वीडियो के अंदर बताऊंगा बिल्कुल। तब तक के लिए आप बने रहिए मैं tagu Rajasthani पर, और वीडियो पूरा पूरा देखना। सुबह आपको बताऊंगा कि कोमेडियन की गिरफ्तारी हुई है और क्या क्या हुआ है। Thank you दोस्तों, आज के लिए इतना ही, थोड़ा लेट हो गया आज।